अगली गेंट डिलेवर होती हुई मुन्ना लाइब एक्षन तेंक यू कृष्णा टाइगर लखनव टॉस गवाकर पहले बल्ले बाजी करते हुए ट्राइक पे मेहल सिंग फर्मान की अगली गेंट उपर लेंट रखाता हवा में गेंट पीछे खिलारी मुन्ना सेख मौजूद है अच्छा कैचलप का मुन्ना सेख और यहाँ पर विकेट चटका लिया है सुन्य के स्कोर पे पहला विकेट और यह विकेट मिला है फर्मान को कृष्णा टाइगर बिना स्कोर का पहला विकेट गवाया है इड़ास सिंग वापस जाना होगा भी ना खाता खोले मुश्किल यहाँ पहली ही ओवर से आन पड़ी है कृष्णा टाइगर के उपर हलाकि यह सुरुवाती चन है और कहते है न अगाज से नहीं आप अंजाम से पहचाने जाते हैं अभी तुरंत अभी स्कोर कार्ड अपडेट हुआ है और तुरंत अपडेट हुआ और इस मैच का जो लाइव वीवर्स है जो स्कोर कार्ड सिप देख रहे हैं वो 210 संख्या जा पहुँचिए वही टोटल की बात करें तो 1752 जा पहुँचिए इस मैच को लेकर कितने एकसाइटमेंट है दर्सक के अंदर वो देखा जा रहा है एक तरफ नियाजी वारियर कुर्थवा मजहुआ पूने वही दूसरी तरफ क्रिश्णा टाइगर लखनव अगली गेंद सीदा सॉट कवर के फिल्डर के हाथों में दे बैटे हैं पीछे स्रोच प्रमारिक पकरा कैच और मेहुल सिंग को भी जाना परेगा वापस सुन्य बनाकर वापस जाते हुए पहला गेंद खेला था जब बल्लेबाज यूरा सिंग वो भी पहला बॉल डिफेंस किया दूसरी बॉल पे कैच दे बैटे मेहुल जब आये स्ट्राइक पे तो वो भी पहला बॉल डिफेंस किया और दूसरी बॉल कैच दे बैटे तो मुश्किल इस वक्त पूरी तरीके से मुश्किल में फस्तिवी टीम क्रिश्टना टाइगर लखनाउ ये दो जो ओपनर बल्ले वाजते हैं दोनों ने सुन्य बनाया है विष्णा साथ पूते मुन्ना शेक रवी बनारस संजु कनो जिया स्रोज परमानिक तॉमस डैस इसे बीच में बहुत ही खुबसूरत इस ट्रॉक सन यादो के बल्ले से लंग आफ बॉन्डरी के उपर से छेरन अच्छा यॉर्कर लेंद की गेंद रवी बनारस विकेट कीपर काफी तेज अपील किया था अंपायर पे प्रेसर बनाने की कोसिस लगिन अंपायर जो पीच मैदान पे है ये काफी अनुबवी अंपायर है इनके उपर जादा परभाव परने वाला है नहीं और खास तोर से संदीब सिंग राजपोती संपायर से हमने पहली गेंद स्लोट में थी विस्वची ठाकुर की ये गेंद सणी यादो का ये बला हला बोला है जाये दूर से उठा कर लाएए वाडर शॉट कमाल का ये चक्का है स्लोट में डालेंगे तो फिर ये पार्क करना जानते हैं पार्किंग में सनी Angebरा क्या बन पाएगे सानी गड़ा के तरह अभी तक तो अंदाज पर न गिनने दे क्योंकि दिल्ली वैकरी की तरफ से आपके लिए भी पुरसकार है दो गेंद कॉर्सलो डिलेबरी लेकिन समझ लिया था उस गेंद को बल्ले बाज रिंग को यादोने और इसको एल लेक बॉंडरी के उपर से खेल दिया छे रनों के लिए तो ये लगा 99 मॉल से कथी परिवर्तन जरूर था लेकिन उसे पहले ही पढ़ लिया था बल्ले बाज ने पूरी सपलता के साथ हमारे दर्सकों के बीज भेज दिया पनप रही थी उसको तोड़ने में काम्याब हुआ है करा नंबाला और पबेलियन का रास्ता दिखाया है बल्ले बाज सनी यादों को 27 गेंदों में 45 अनों की ये साजेदारी हो चुकी थी तो कहीं न कहीं एक सम्वाल जनक स्कोर के तरफ पढ़ रही थी टीम वहीं पर एक जटका लगा है सनी यादों के रूप में पर सुझी ठाकुर काम्याब हुए जो उन्हेंने पत्ता फेका था उसमें काम्याबी मिली उन्हें साजेदारी तोड़ने में काम्याब हुएं करानमबाला टैनिस किर्केट का बहुत बड़ा नाम एक बार भी सरोस तयार पढ़ियां शॉर्ट डिस्ट अकवर बॉंडरी के छेत्र में लेकिन बहुत ही अच्छी फेल छेत्र अच्छल कंडे की कोशिस की तियो आपर खड़े खिलाली ने लेकिन सपल नहीं हुए गेल चीरती हुई गई बाउंडरी बाहर चार रनों के लिए तो ये लगाल रह्मान आई हास्पीटल चाओका कनेक्टिंग बल्लामपूर खुशूरत बल्ले बाजी कर रहे हैं बारिंग को याद लीजे बॉल को भेजा है हवा में लेकिन उतना अच्छा कनेक्शन होने पाया लांगार शेत्र में खिरारी मौचूद है कोई गलती नहीं किया है फस्ट के उस जाल में जो भी झाकर रखाता सरोच परमानिक ने और मिल गईए कोच सफलता जब जब आते हैं के बाजी करने के लिए तब तब यहां पर इन्हों ने सरोच परमानिक को मिलने वाली एक सफलता यहां पर मिली है और विकेट नंबर चा पर किरिश्णा टाइगर लगनों का जिनके पास एक अच्छी गती हो और सठीक जगा पर जहां डालने की कोशिश चोटी बॉल आई ये चोटी बॉल आई ये उतना अच्छा कनेक्शन होने पाया लेकिन उजाप काफी दूर बॉल गई नहीं है खेला कहीं और चाहिए थे बॉल गई ये लांग अन्चेतर में और ये सोच रहें कि इस बॉल पर च्छका नहीं अठा लगना चाहिए था लेक्षोद देगा था ये और अब बला चल गया था पहले बॉल तोड़ा सा फसके आई है और अमपैर अभी बिश्रा का इशारा आता हुआ यहां अत्रिक तरन का वाइट बॉल का इशारा स्रोच यहां थे खाली मिट्रोग तेकर आपको लेकिना है तोड़ा स्रोचक अपैर ने आए 11 आईए लेजे फुल टास बॉल इसी बॉल की तराश कर रहे थे इसी बॉल को ये ढूड रहे थे और टपा जमीन पर किनने नहीं दिया पास में एक ताकत होती है बड़ी शॉट लगाने की और इस तरह के फुल टास बॉल वो भी आप लेगिस ट्रम्स से बाहर आप डाने की कोशिश करेंगे तो यही परिणाम देखने को मिलेगा यही रिजल्स देखने को मिलेगा आपको लेजे एक बार फिर स्रुश वर्माने कहां छोड़ने वारे हैं ये सीधा कैश थमा बैठे रागवेंदर ने एक और विकेट नाखुश है इस शॉट से नाखुश है इस शॉट से वापस जाना पड़ेगा और अब देखा जाए कि और निराश एक और उम्मीद पर पानी फिर आएक और बलेबास अगरा चालान वापस जाना पड़े का ड़काउट में सरुश परमानी को एक बार फिर विस्वा जदा है इनके उपर का अपतान विस्वजी ठाकुने ये शॉट बता रही है ताकत है इनके पास में वो क्वालिटी है इनके बलेबास है इनके पास और ये शानदार चखका और इसे चखके के मदद से स्कोर्ट चलांग लगाता हुआ रिंको सिंग याबर रिंको यादो ओ चोटी बाल डाना मना है याबर तो आमान तरित किया बायल मुझे मार बहुती कमाल का पुल शॉट जो यूआ पी शानदार बलेबाजी करते हुए दो चखके अपता की सोबर में आ चुके हैं स्रोच परमानिक चाहे तुरा साथ दबाव भहसूस कर रहे हैं उनके पहुंचे कफ्टान साहिब की देखिए दोसरा मुकाबला खेलने काफी दूर से आए में दो बार हमने यहार से हार का सामना करना पड़ा था इस मैदान से लेकिन आज हम जिस जिम्मेदारी के साथ में पहुंचे हैं यहां हमें कुछ आर्दसमनों सुने तीन रिन परतियों पर जारा है जारी है लेचे एक और ताकत का इस्तेमाल यहां पर किया है दो दो खिरारी वहां पर मौजूद है मिस फिल्ड पर और यह जो डिस्ट्राइकर पर खिरा जूद है और साथ ही साथ अर्रामा और हास्पटल के एक नई उम्मीद डाक्टर यशप कयूम हमारे बीज मोजूद जो कि एंबेबियस के छात्र है और बहुत ही समय में कम आने वाले केशे परिशान बोल्ड आउट यहाँ पर यारकर लेंद की गेंदाई लुवर फूल टास वहाँ बनने बल्लेबाज की भूमिका में राम सिंग इनिंग से चार गेंदे मात्र शेस रह गई हैं और इन बची हुई चार गेंदो पर स्कूर कहां तक ले करके जा पाते हैं टास हारने के बाद बल्लेबाजी को मजबूर कृष्टना टाइगर 11 लखन इस बल्रामपूर क्रिकेट ग्राउंड में बल्रामपूर प्रीमियर लीग में अच्छी गेंद यहाँ पर बिकेट कीपर को छकाती हुई बल्लेबाज को छकाती हुई सीमा रेखा के बाहर चार रनों के ले जाती स्कूर 114 के योग पर साथ बिक्टों के लुक्सान पर विनिंग तार्गेट 115 रनों का और जब तक मुकाबला दुबारा सुरू ना हो तब तक एक्स्ट्रा इनि लेकिन मुगाबला दर्सकों को देखिनों को मिल सकता है अगर सुरू आती चड़ों में ही बिकट लेने में कामियब हो गए किसना टाइगर्स लखनों के खिला दितों ते गेंद बढ़िया शॉर्ट बेतरीन कनेक्सान और गेंद गई है स्कॉायर लेक बाउंडरी के उपर से छेरलों के लिए चाह बहुत बड़ा नाम टेनिस क्रिकेट का एक सो चालेज करोड की आबादी में पंदरा खिलाडियों के सदेस्ट के टीमों में इस खिलाडी का नाम कोई भी टीम मनेजमेंट हो सामेसे एंट से तया धिरे धिरे कद इसी बीज बड़ी आशोट नजाकत बराशोट पे फिल्म बनने जा रही मराटी में इसी बीज बड़ी आशोट नजाकत बराशोट गजप की बल्लेबाजी बे मिशाल बल्लेबाजी रोहित सर्मा के अंदाज मेड़ा पर संसा करनी होगी इस किलाड़ी की और वही पर संसा करने होगी नदीम नियाजी की जिन्हों ने बर्रामपूर के इस मैदान पर हिंदोस्तान के समी नायाब सितारों को इमिड्विकर्ट पे एक फिल्डर बुजूद पुल्टास गेंद और गेंद गई है स्क्वार लेक बाउंडरी के उपर से छेंड की आहिमिद क्या है जमी पर आओ फिर देखो इनकी आहिमिद क्या है और बुलंदी से कभी जर्रों का अंदाजा नहीं होता महराट के एक छोटे से छेत्र में जनम लेने वाला यह हुनार किर क्या जबादास खेल का मुझारा प्रेस किया इस किलानी ने पिरसना सथ पुते नाम नहीं बर दूस्टी में तमन अजी की टीम बारती गेंद कलाईयों के सारे उसे केला है तो क्या जबादास अंपारिंग रभी मिश्रा देवाट का दूसरा मकाबला एक बारिया शोट कमा की बल्लेबाजी के मिया सेर हूँ तो किरकट खेले का जो जुनूर है वो देख सकते हैं महराच की खिलाडियों के अंदर का जबतास बल्लेबाजी अब तक सांते जाज़ कुरेशी का पड़ी आगे और सीधा क्लीन बोल कर दिया बल्लेबाज कि एक और सफलता मिलती हुई वहाँ पर क्रिश्णा कर पटकी हुई गें लेकिन ये गेंद बाजी करना मना है सरोज को क्योंकि लंबेक हुए सरोज खाता कोला है वहाँ पर छक्के छक्के का सरोजने कल इन्होंने बहुत ही बढ़िया पारी और बढ़िया गेंद सीधा नभीन कस्यप के हाथों से छिटकी ये खाम्याजा आपको बुकतना होगा इचाज कुरेशी सरोज प्रमानिक पार्क कर दिया है पार्किंग लॉट में यूज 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 मैक्सिमम इस इलाके पर इनका कपजा है यू तो ये बंगाल दुरगापुर का ये खिलारी लेकिन स्लॉट इनका इलाका है इस स्लॉट में डालेंगे तो यहाँ पर इनों नहीं जाती है टीम तो कल के मुकाबले में भी ट्विस्ट रहेगा फिलाल यहाँ पर राइट एंड दोनों खेलना जानते हैं ये पूने का ये हो नहार के लारी और इस से ओवर से देखिए किसने सोचा होगा कि रहीज जो इतना अच्छा ओवर डाला है इतना खड़ा ओवर घटेगा ये दो छक्के पूरी तरीके से गेम में फिर से वापस लाकर खड़ा कि ओवर चार अनों का था ये ओवर सुरुवाद किया है विकेट के साथ 41 गिंदों से 28 चाहिए नए बले बाज अब आते हुए रवी बनारस टेनिस क्रिकेट का एक बहुत बरा नाम नुमान सेक के साथ जब आकरी ओवर में सब बहुता 26 रण चाहिए थे इन्होंने ऐसे ऐसे चखके लगाये थे ऐसा लगा था कि उमीदे जगा दी थी लेकिन अंतता पड़िनाम पक्ष में नहीं रहा लेकिन क्या जब अरदस्त बल्ले बाजी हुई थी और वो बल्ले बाजी ने पूरे भारत को दिखाया था कि रवी बनारस के पास वो चमता है वो अबिलीटी है किसी भी परिस्तिती में पुट प्रिमियर लीग का बाबु यादो की अगली गेन रवी बनारस के लिए बल्ले का लगा गिनारा एको और कैच एको और विकेट एको और टिवर ट्विस्ट आता हुआ मुस्किल है हालाग तो वक्त बदलने दे इन बादलों की क्या उकाद जो सूरज को न निकलने दे और निकला है सूरज चमका भी है सूरज एक सूर्य अस्त है क्या ये मैच मस्त होगा ये टॉर्रा मिंट जबर्दस्त है विकेट आया है ट्विस्ट आया है रोगी को दवा चाहिए जोगी को जब चाहिए रोगी को दवा चाहिए जोगी को जब चाहिए हम तो है क्रिकेट के दिवाने हमें तो बीपील जैसा वर्ल्ड कप चाहिए ये बीपील का वर्ल्ड कप बलरामपुर प्रिमियर लीग स्पोर्ट्स इस्टेडियम में बार हुए यहाँ पर एक जोड़ार अपील उसाहीद अपील उम्पायर अवी मिस्रा और ये उंगली खड़ी कर दी है जाना होगा यहाँ पर मुन्ना सेख को भी बार फैसला होता है इंतिजार करना पड़ेगा वही हम बताएंगे दरसकों के लिए अगर आप ओवर बॉंडरी कैच पकरते हैं एक ओवर बॉंडरी जो दरसक कैच पकरते हैं उन्हें एक देली बैकरी की और से रस्क दिया जाता है अन्फिल्ड अंपार का फैसला आउट का है देखना होगा टीवी अंपार का क्या फैसला होता है सभी की निगाहे स्क्रीन के तरफ है सभी इंतजार कर रहे है क्या फैसला आता है देखना होगा सभी की धरकने तेज होती हुई देखना हो बाता होगा देखना है देखना हो इंत देखना होगा होगा हो चुई पियास्ट विएक्या होगगा होगा है यह समय जो लग रहा है यह परती थोड़ा है कि साइद बहुत कड़ी भी मामला है अन फिल्ड अमपायर का डिसीजन आउट का है देखना होगा टीवी अमपायर का डिसीजन क्या आता है सभी की निगाहे स्क्रीन के उपर क्या फैसला होगा क्या यहाँ पर मुन्ना सेख को बाहर दामने करन अमपाला यहाँ पे भी बल्ले से आई है वाज महिन सा लगा है किनारा विकेट की पर इंको यादो का मिला सहारा एक और विकेट और हमारी एक वो साइडी रहल में मासा कितने रंग बदलती हो इतने रंग तो गिर्गिट भी नहीं बदलता क्रिकेट तू कितने बदलती हो और यह वक्त है बदलने का और यह वक्त है जो बदला है इसी ओवर से चार विकेट क्या कमाल एक अच्छी बदले बाद कीजिए फुल डास बॉल जिर्हा बिल्कुल इसी शॉट की जरुए थी नदीम नियाजी वारियर्स जो एक ठंडी सास्रे अब लिये है चौके के बाद जहाँ एक जमाय साला करा था खामोशिया बिल्कुल शाइवी थी उस डगाउड में और यहाँ जिस शॉट की जरुए थी नोने पिटारे से निकाला हुआ है चौका आए ओ लेजिए आपर के तक दम स्लाट में गिरिया है और पाद को काफी दूर भैजाया च्छेह रन के लिए बैजाया मैंने का था शुरुआत में एक बाद देखे बहुती शांदार बल्ले बाजी करते हुए बहुती शांदार बल्ले बाजी करते हुए और अभी आँ देखे एक के इस गेदों में तो यह देखें कि वर टैलाया है बाल को दिशा दिखाएगी आप जाएए बाहर जाएए खिलारी बिल्कुल लगाए शौर्ट मेर्विया देखें डीपिस को अपर से छे रन के लिए जाएगी अब यह शौर्ट जो लगाए बिल्कुल आप यह शौर्ट धर्शादा की लीजिए अब दोर अंदूर है अपने लक्ष से लीजिए बिल्कुल गाल काली एर्विया आईए और यह बाल जाएगी चार अन के लिए जाएगी और इस मुकाबले को जीता है चार विक्टों से जीत लिया इस मुकाबले का प्रुसकार एजाज कुरैसी मायरा अपनी मैच इस पोल्सर भाई भी मूसिंग और यह चमचमात लीजिए ट्रोफी